दोस्तों जस्ट अभी अभी दस मिनट पहले मार्केट से बहुत बड़ी बड़ी अपडेट्स निकल करके आ रही हैं, जैसे कि गेल इंडिया का डिविडेंड, आईटीसी लिमिटेड का डिविडेंड और साथ ही साथ में बीईएल यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने भी डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। इस वीडियो के अंदर में टोटल में बारह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। जितना जल्दी हो पा रहा है इस वीडियो को बना रहा हूं, प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Advani hotels and resorts limited. Advani hotels and resorts का जो शेयर प्राइस है वो एक सौ तिरेपन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस और डिविडेंड दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस कर दी हैं। बोनस अनाउंस किया गया है वन is to one के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर का बोनस दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आपका हर एक शेयर यहाँ पे दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड साथ ही साथ में जो डिविडेंड अनाउंस किया गया है वो टू रुपीस का किया गया है। हर एक शेयर के ऊपर में आपको दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। याद रखिएगा डिविडेंड आपको पहले दिया जाएगा, स्टॉक बोनस उसके बाद में दिया जाएगा। और आपको बता दूं आज के एक दिन के सेशन के अंदर में अडवाणी होटल्स एंड रिजॉर्ट्स के शेयर के अंदर में हमें लगभग साढ़े सात परसेंट तक की एक काफी भयंकर तेजी देखने को मिली थी। तो कल के ट्रेडिंग सेशन में दोबारा से आप लोग आप लोग जो है एक रैली यहां पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी बोनस एंड डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अपकमिंग में है। जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस होगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Gail India limited. Gail India का जो शेयर प्राइस है वो एक सौ बहत्तर रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड गेल इंडिया ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है five point five zero rupees का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको साढ़े पांच रुपए यानी कि पांच रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सिक्स्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ITC लिमिटेड। ITC लिमिटेड का जो शेयर प्राइस है वो चार सौ अड़तालीस रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड आईटीसी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है six point two five rupees का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको छह रुपये पच्चीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड ये एकदम ही एकदम LATEST अनाउंसमेंट है, अभी जस्ट आधा घंटा पहले ही अनाउंसमेंट आया है। मैं जितना जल्दी हो पा रहा है कवर कर रहा हूं, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाकी अभी तक डिविडेंड को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आई नहीं है। जैसी अनाउंसमेंट होता है मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है बीईएल यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। ये गवर्नमेंट कंपनी है एंड इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो one hundred ninety one rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है zero point seven zero rupees का। आपको हर एक शेयर के ऊपर में सिर्फ सत्तर पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो टेंथ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है United Van der Horst. United Van der Horst का जो शेयर प्राइस है वो two hundred sixty seven rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है फाइव is to ten के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों का हर एक स्टॉक यहाँ पे दो स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स होंगे वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है फीएम इंडस्ट्रीज लिमिटेड। फीएम इंडस्ट्रीज का जो शेयर प्राइस है वो two thousand five hundred and twenty five rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है वन is to one के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर का बोनस दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे भी आप यही चीज कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सब के सब यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड स्टॉक बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फाइनली कंपनी ने उसे अनाउंस कर दिया है, जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी की रहेगी। तो अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके बोनस का बेनिफिट मिल पाए तो आपको फीएम इंडस्ट्रीज के शेयर को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Bhansali engineering and polymer limited. Bhansali engineering and polymer का जो शेयर प्राइस है वो वन हंड्रेड सेवन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का। हर एक शेयर के ऊपर में आपको एक रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। वैसे आपको वैल्यू कम लग रही होगी, करंट मार्केट प्राइस से कंपेयर करेंगे तो आपको पता लगेगा एक फेयर डिविडेंड यहाँ पे अनाउंस किया गया है। बाकी इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। तो अगर आपको इसका बेनिफिट चाहिए हुआ तो उसकी एक्स डेट यानी कि सात फरवरी से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है container corporation of India limited यानी कि कॉनकोर। कॉनकोर का जो शेयर प्राइस है वो eight hundred forty one rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड आपकी जानकारी के लिए बता दूं, रेलवे सेक्टर बेस्ड कंपनी है एंड इसके बावजूद भी लास्ट एक डेढ़ साल के अंदर में ज्यादा कुछ खास रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को नहीं दे पाई है। तो अभी भी कहीं ना कहीं यहाँ पे आप कह सकते हैं एक अपॉर्चुनिटी बची है।
बाकी कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का, हर एक शेयर के ऊपर में आपको चार रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Gujarat Ambuja exports limited. Gujarat Ambuja exports का जो शेयर प्राइस है वो three hundred sixty eight rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है सेकेंड ऑफ फरवरी को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो स्टॉक बोनस को लेकर के रहने वाला है। अब अगर कंपनी दूसरी फरवरी को वन is to one या फिर टू is to one के रेशियो से स्टॉक बोनस अनाउंस करती है तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में हम लोगों को एक काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। तो जरूर से गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट्स के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा और खास करके सेकेंड ऑफ फरवरी के दिन इस कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एच पी सी एल यानी कि Hindustan petroleum corporation limited. Hindustan petroleum का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड थर्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फिफ्टीन रुपीस का, हर एक शेयर के ऊपर में आपको पंद्रह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसके करंट मार्केट प्राइस से अगर आप इसे कंपेयर करते हैं लगभग साढ़े तीन परसेंट का डिविडेंड बन जाता है, जो कि काफी ज्यादा शानदार है। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रहने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ फरवरी की। तो अगर आपको इस कंपनी के शेयर को या फिर इसके अलावा और जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही बारह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.